दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Unbox The Book YouTube channel की एक और नई वीडियो में। दोस्तों, आज मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ हिंदी की इंपॉर्टेंट बुक्स के बारे में, जो कि हिंदी को किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए आपके लिए बेस्ट रहने वाली हैं। दोस्तों, एक है अनुष्का hindi vyakaran, जो कि एक एनसीईआरटी बेस्ड बुक है और इसमें हमें स्टार्टिंग में ही मेंशन किया गया फ्रंट पे ही। आप देख सकते हैं इसके टाइटल से ही कि H S S C, L D C, C E T, Haryana police, इन सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए यूजफुल रहेगी। साथ ही S S C G D, H TET, P TET, मतलब आपके जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होने हैं उन सभी एग्जाम्स के लिए ये बुक यूजफुल रहेगी। और बहुत सारे टीचर्स के द्वारा रिकमेंड यही दो बुक्स ही करी जाती हैं। आपने देखा भी होगा जितने भी टीचर्स हिंदी की बुक को रिकमेंड करते हैं वो या तो सौम्या hindi vyakaran बताते हैं या फिर वो अनुष्का hindi vyakaran बताते हैं। तो आज हमें इन बुक्स के बारे में जानना जरूरी हो चुका है कि इन दोनों बुक्स में क्या खास है, किस तरह से ये दोनों बुक्स इंपॉर्टेंट रहेंगी। अगर आपके पास इन दोनों में से कोई भी बुक नहीं है तो एक बार आपको इस वीडियो को जरूर देखना चाहिए एंड तक, ताकि आपको क्लियर हो जाए कि इन बुक्स का कंटेंट किस लेवल का है। जैसा कि आप लोग जानते हो, हरियाणा पुलिस की नोटिफिकेशन आ चुकी है, वहाँ पर कहीं भी मेंशन नहीं है कि हिंदी सब्जेक्ट से रिलेटेड कितने क्वेश्चंस आएंगे, लेकिन जैसा हम देखते हैं एचएसएससी के प्रीवियस ईयर पेपर्स से, तो यही पाया हमने कि हिंदी जो चीज़ मेंशन नहीं होती उनके क्वेश्चंस भी आपको जरूर देखने को मिल सकते हैं। तो आपकी हिंदी की तैयारी तो जरूर होनी चाहिए। ये जो अनुष्का hindi vyakaran बुक है ये टेंथ एडिशन रहेगा, देखिए दसवां संस्करण है ये, और ये फरवरी 2024 में आया। तो अगर आप नई अनुष्का hindi vyakaran बुक लेने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको यही बुक लेनी चाहिए। आज मैं आपके साथ डिटेल में अनुष्का hindi vyakaran बुक के बारे में बात करता हूँ, साथ ही बताऊंगा सौम्या hindi vyakaran बुक के बारे में भी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं हम अनुष्का hindi vyakaran बुक के बारे में। तो दोस्तों, अगर मैं आपके साथ अनुष्का hindi vyakaran बुक के बारे में बात करूं तो ये देखिए विभिन्न परीक्षाओं में आए हुए 4500 प्लस प्रश्नों का सार संग्रहण दिया गया और ये दसवां संस्करण है। ये देखिए 2024-25 के लिए यूजफुल बुक है और आप देख सकते हैं इस बुक का M R P three forty nine rupees है। और इस, ये आपको बहुत, इस बुक को परचेज करने के लिए आप मुझे टेलीग्राम Unbox The Book पर मैसेज भी कर सकते हैं और ये बेस्ट प्राइस पे अवेलेबल होगी मार्केट में, इतना हाई प्राइस नहीं मिलेगा इस बुक का आपको। ये देखिए दसवां संस्करण जो है वो फरवरी 2024 में आया है, तो आपको ये दसवां संस्करण देखकर ही बुक लेनी चाहिए क्योंकि बहुत सी मिस्टेक्स को भी करेक्ट किया जाता है, साथ ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी अपडेट किया जाता है। वो किस तरह से मैं अब आपको बताऊंगा। ये देखिए ये इस बुक का इंडेक्स रहने वाला है। अगर मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की जो मैंने अभी आपसे बात करी तो ये देखिए इस बुक की खास बात यही है कि इस बुक में हमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी दिए गए हैं। साथ ही देखिए सीईटी 2023 में आया हुआ क्वेश्चन, तो मतलब ये बुक अपडेट हो चुकी है बिल्कुल 2024 के पैटर्न के अकॉर्डिंग, और मिस्टेक्स जो ओल्ड एडिशन में हो सकती हैं वो भी रिमूव कर दी गई हैं। तो ये बुक आज के टाइम पे आपके लिए बेस्ट रहने वाली है अगर आप हिंदी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखना क्योंकि डिटेल में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी दिए गए हैं। तो देखिए दोस्तों, ये है विषय सूची जिसमें हमें वर्ण विचार, शब्द विचार, संज्ञा, सर्वनाम, ये सभी चैप्टर जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में हमसे पूछे जाते हैं वो दिए गए हैं, आप देख सकते हैं। इसके बाद ये देखिए दो सौ बहत्तर पेजेस रहेंगे इस बुक में और 29 जो चैप्टर है हमारा वो है विभिन्न परीक्षाओं में आए हुए महत्वपूर्ण प्रश्न, तो मतलब जो प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं उनको भी हमें दिया गया है। इसके बाद आप देख सकते हैं विराम चिन्ह, विलोम शब्द, मतलब जो भी आपके क्वेश्चंस हिंदी से रिलेटेड होते हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में उन सबको बहुत अच्छे से कवर कर रही है ये बुक। ये बुक डॉक्टर जयकरण यादव सर के द्वारा आती है। देखिए बैक में उनके बारे में थोड़ा मेंशन भी किया गया है हमें, और इस बुक में आपको दो सौ बहत्तर पेजेस देखने को मिल रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, अगर मैं अब आपके साथ फर्स्ट चैप्टर की बात करूं तो ये देखिए दो से तीन पेज में हमें शॉर्ट में फर्स्ट चैप्टर आसान लैंग्वेज में समझा रखा है। अगर आप हिंदी फर्स्ट टाइम भी पढ़ रहे हैं तो उसके लिए भी आपके लिए ये बुक बेस्ट रहने वाली है। देखिए उसके बाद हमें जैसे ही चैप्टर एंड होता है महत्वपूर्ण प्रश्न दिए गए हैं और वहाँ मेंशन किया गया है कि ये किस किस एग्जाम में आ चुके हैं। तो मतलब थ्योरी पढ़ने के बाद आप अपनी रिवीजन कर सकते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ। ये देखिए एच टेट दो हज़ार तेरह, एच टेट दो हज़ार सत्रह, पी जी टी दो हज़ार ग्यारह, जैसा कि मैंने आपको पहले भी दिखाया, सी I S F दो हज़ार इक्कीस, सी ई टी दो हज़ार तेईस, ये देखिए P R T H TET, C E T दो हज़ार तेईस, तो मतलब 2023 तक के क्वेश्चंस को एक कंप्लीट कवर करेगी। मतलब 10 साल के आपके क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के भी कवर हो जाएंगे, साथ ही आपको थ्योरी भी अच्छे से देखने को मिल जाएगी इस बुक में। ये देखिए सेकंड चैप्टर देखा आपने, इसके बाद हमारा इंपॉर्टेंट चैप्टर आ जाता है जो कि है संज्ञा। संज्ञा थर्ड चैप्टर को आप देख रहे हैं, ये देखिए एक पेज में आपको बेसिक बता दिया, मतलब कोई फालतू का कंटेंट पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको, टू दी पॉइंट चीज़ें दी गई हैं। आप देख सकते हैं भाववाचक संज्ञा, ये सबके एग्जाम्पल भी दिए गए हैं। उसके बाद हमें महत्वपूर्ण प्रश्न जो दिए गए हैं उसमें आप देख सकते हैं, देखिए रीट 2022 और पीआरटी 2021, रीट 2021, पीएसआई 2021, इन सभी एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चंस भी दिए गए हैं हमें। अगर मैं आपके साथ बात करूं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कब तक के कवर हैं, तो ये देखिए जो इस बुक के फ्रंट पे मेंशन किया गया है उन सब, वो सभी हमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस दिए गए हैं इस बुक में। उन सभी एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डेफिनेटली आपको इस बुक में देखने को मिलेंगे। ये अगर आप मैं विशेषण चैप्टर आप देख रहे हो तो इसमें आप देख सकते हैं इसमें भी हमें सभी क्वेश्चंस दिए गए हैं। इसी तरह से लिंग चैप्टर रहेगा और ये वचन चैप्टर है हमारा, इधर भी आप देख सकते हो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। और आप ये भी देख रहे हो कि हर एक चैप्टर को दो से तीन पेज में ही कंप्लीट किया गया है। देखिए दो पेज में सिर्फ फ्रंट एंड बैक पेज में हम कह सकते हैं कारक चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया और उसके बाद उसके महत्वपूर्ण प्रश्न स्टार्ट हो गए। इसके बाद हमारा आ गया काल चैप्टर, वो भी इसी तरह से दो डेढ़ पेज में कवर हो गया। इसी तरह से वाच्य चैप्टर है, अवाच्य, मतलब आप देख सकते हैं कि जल्दी से आपकी रिवीजन भी हो जाएगी इस बुक से और साथ ही आपके प्रीवियस ईयर भी कवर हो जाएंगे। और बहुत ही शॉर्ट में आप जल्दी जल्दी, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ऐसा ही टाइम है कि आपको क्या पढ़ना है उससे ज़्यादा ये पता होना चाहिए आपको क्या नहीं पढ़ना है। तो to the point questions, to the point chapters, to the point theory ही इस बुक में देखने को मिलेगी आपको। तो मतलब ये बुक आपके लिए बेस्ट रहने वाली है, मैं तो कहूँगा अनुष्का hindi vyakaran. इससे पहले मैंने एक और वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने सभी हिंदी की बेस्ट बुक्स के बारे में बताया था। उस वीडियो में मैंने आपको 10 से 20, 10-15 हिंदी की बुक्स के बारे में बताया था जो कि सभी एग्जाम्स के लिए यूजफुल थी और जितनी भी मार्केट में बुक्स हैं हिंदी की वो सभी कवर हो चुकी थी। तो आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो एक बार उस वीडियो को भी जरूर चेक करना, क्योंकि उस वीडियो में मैंने कंपैरिजन कर रखा है। जैसे कि आदित्य हिंदी बुक है और साथ ही जो दृष्टि पब्लिकेशन की बुक है हिंदी की, वो, वो जैसी बुक आईएएस जैसे एग्जाम्स के लिए यूजफुल रहती हैं। बट अगर आप किसी भी वन डे एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो अनुष्का हिंदी या फिर आपके लिए सौम्या हिंदी बुक बेस्ट ही रहेगी। तो अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो एक बार उन वीडियोस को भी जरूर चेक करना। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इसी चैनल पर मैं आपको बुक्स की अपडेट देता रहूंगा। ये देखिए विराम चिन्ह चैप्टर की अगर मैं आपके साथ बात करूं तो इसमें भी हमें दो पेजेस में ही कवर किया गया। इसके बाद विलोम शब्द है चैप्टर, तो विलोम शब्द हमारे कुछ ज़्यादा होते हैं तो इसीलिए इनको तीन से चार पेजेस में दिया गया है। और साथ ही उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप देख रहे हैं। इसी तरह से आपको टोटल 27 चैप्टर्स देखने को मिलेंगे। अब मैं आपके साथ डायरेक्ट 27 चैप्टर के बारे में बात करता हूँ। तो दोस्तों आइए चलते हैं सीधा 27 चैप्टर पे।
तो दोस्तों ये जो है हमारा ट्वेंटी सेवन चैप्टर आप देख रहे हैं, देखिए R P S C, H S S C और डी ट्रिपल एस बी और के वी एस के विभिन्न परीक्षाओं में आए हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह है। तो मतलब प्रीवियस ईयर इन सभी एग्जाम्स में आए हुए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का चैप्टर वाइज हमें दिया गया है। आप देख सकते हैं क्रिया चैप्टर अलग है और साथ ही मेंशन कर रखा है किस एग्जाम में क्वेश्चंस आ चुके हैं। ठीक है, तो ये बुक आपके लिए डेफिनेटली यूजफुल रहेगी क्योंकि प्रीवियस ईयर को भी अलग से बहुत अच्छे से कवर कर रही है। ठीक है, इसी तरह से आप के साथ अगर अब मैं बात करूं नेक्स्ट बुक के बारे में जो कि है सौम्य hindi vyakaran बुक, देखिए इधर भी मेंशन किया गया है, इन सभी एग्जाम के लिए यूजफुल रहेगी। सौम्य hindi vyakaran बुक का एमआरपी 320 रहेगा और ये विदित पब्लिकेशन की एक बुक है। तो दोस्तों अगर अब मैं आपके साथ बात करूं इस बुक के इंडेक्स की, तो ये देखिए ऑलमोस्ट सेम ही इंडेक्स है दोनों बुक्स का, बट लैंग्वेज का डिफरेंस जरूर देखने को आपको मिल रहा है, आप देख सकते हैं। और जो सौम्य हिंदी बुक है उसमें आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को मेंशन नहीं किया गया कि वो किस किस एग्जाम में आ चुके हैं। अभ्यास हेतु प्रश्न तो जरूर दिए गए हैं। ये मैंने ओवरव्यू दे दिया आपको सौम्य hindi vyakaran बुक का। नेक्स्ट वीडियो में मैं डिटेल में बात करूंगा सौम्य hindi vyakaran बुक के बारे में। आज के लिए इतना ही दोस्तों। अनुष्का hindi vyakaran बुक आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताना। Thank you.